आज हम इस वीडियो में करेंगे class eighth Hindi Manjari book का पाठ दो, काकी के प्रश्नोत्तर। तो चलिए प्रश्नोत्तर शुरू करते हैं। विचार और कल्पना। प्रश्न एक, पतंग इतनी ऊंचाई तक कैसे उड़ती है? एक कागज़ का सादा पन्ना नहीं उड़ता है, कारण स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर है, पतंग अपने विशेष आकृति और बनावट के कारण ऊंची उड़ती है, परंतु सादे कागज़ की बनावट उस प्रकार की नहीं होती जिससे वह उड़ सके। प्रश्न दो, श्यामू लिखना नहीं जानता था, इसलिए वह पतंग पर अपनी काकी का नाम नहीं लिख पाया। आप बताएं, जो लोग लिखना नहीं जानते हैं उनको जीवन में किन-किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता होगा? तो इसका उत्तर है, जो लोग लिखना नहीं जानते उन्हें जीवन भर लिखने के लिए दूसरों पर निर्भर रहना पड़ता है और इसका उन्हें सदैव अफसोस रहता है। इसलिए पढ़ाई लिखाई बहुत ज़रूरी होती है। प्रश्न तीन, आपका मन भी आकाश में उड़ने को होता होगा। पतंग की तरह यदि आप भी उड़ सकें तो सबसे पहले किस स्थान पर जाना चाहोगे और क्यों? तो ये तो आपको खुद ही बताना है, तो इस प्रश्न को आप स्वयं करें। प्रश्न चार, पाठ में आपने पढ़ा कि श्यामू ने विवशता में पिताजी की कोट के जेब से पैसे निकाल लिए थे। आपके विचार से ऐसा करना उचित था या अनुचित? कारण भी बताइए। उचित का मतलब होता है सही और अनुचित का मतलब गलत। तो मेरे विचार से ऐसा करना उचित नहीं था, क्योंकि हमें आवश्यकता पड़ने पर अपने बड़ों से पैसे मांग कर लेने चाहिए। किसी से बिना पूछे कुछ भी निकालना नहीं चाहिए, ये गलत बात है। कहानी से प्रश्न एक, समूह खा से नामों को छांटकर समूह का से संबंधित शब्दों के सम्मुख लिखिए। यानी जो शब्द समूह का में दिए हुए हैं उनसे संबंधित शब्दों को उनके सामने लिखना है। तो पहला दिया है श्यामू के पिता, तो उनका नाम था विश्वेश्वर। दूसरा है श्यामू का साथी, तो उसका नाम था भोला। श्यामू के भैया जवाहिर, श्यामू के साथी की बहन यानी जीजी, श्यामू की माँ काकी और श्यामू की साथी की माँ सुखिया। प्रश्न दो, श्यामू ने भोला के सामने कौन सा रहस्य खोला? तो इसका उत्तर है, श्यामू ने भोला को बताया कि किस प्रकार वह ऊपर राम के पास पतंग को भेजेगा और उस पर बैठकर काकी नीचे उतरेगी।
प्रश्न तीन, श्यामू ने जवाहिर भैया से कागज़ पर काकी क्यों लिखवाया? तो इसका उत्तर है, श्यामू ने जवाहिर भैया से पतंग पर काकी इसलिए लिखवाया जिससे पतंग सीधे काकी को ही मिले। प्रश्न चार, उड़ती हुई पतंग को देखकर क्या सोचकर श्यामू का हृदय एकदम खिल उठा? तो इसका उत्तर है, उड़ती पतंग को देखकर श्यामू के मन में विचार आया कि वह भी एक पतंग ऊपर भेजेगा, जिस पर बैठकर उसकी काकी नीचे उतर आएगी। यह सोचकर उसका हृदय एकदम खिल उठा। प्रश्न पाँच, भोला एक ही डांट में मुखबिर हो गया। इस वाक्य से क्या तात्पर्य है? तात्पर्य यानी इस बात का क्या मतलब है? तो इसका उत्तर है, श्यामू के पिता ने जैसे ही भोला को डांटा, भोला ने डरकर श्यामू की पूरी योजना उनको बता दी। प्रश्न छः, रस्सी से पतंग तान कर काकी को राम के यहाँ से नीचे उतारेंगे। भोला की ये बात सुनकर विश्वेश्वर हतबुद्धि क्यों हो गए? तो इसका उत्तर है, अबोध बालक के मन में उठ रहे विचारों को सोचकर विश्वेश्वर हतबुद्धि रह गए, मीन्स कि वो बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित रह गए। प्रश्न सात, कहानी के आधार पर दो सवाल बनाइए। तो पहला प्रश्न होगा, लोग किसको उठाकर शमशान ले जा रहे थे? और दूसरा, श्यामू ने अपने पिता के कोट की जेब से पैसे क्यों चुराए थे? भाषा की बात। प्रश्न एक, श्यामू पतंग के लिए बहुत उत्कंठित था। इस वाक्य में श्यामू और पतंग दोनों संज्ञा शब्द हैं। श्यामू व्यक्तिवाचक संज्ञा है और पतंग जातिवाचक संज्ञा। नीचे लिखे वाक्य में आए संज्ञा पदों को पहचान कर लिखिए तथा उनके भेद बताइए। तो वाक्य है, एक जगह खूंटी पर विश्वेश्वर का कोट टंगा था। तो इसमें खूंटी और कोट जातिवाचक संज्ञा है और विश्वेश्वर व्यक्तिवाचक संज्ञा। प्रश्न दो, जो बुद्धि वाला हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द है बुद्धिमान। इसी प्रकार नीचे लिखे वाक्यांशों के लिए एक एक शब्द लिखिए। तो यहाँ हमें वाक्यांशों के लिए एक एक शब्द लिखना है। पहला दिया है, जिस पर विश्वास ना किया जा सके, तो उसे हम कहते हैं अविश्वसनीय। ख, जिसका स्वर्गवास हो गया हो, तो उसे कहते हैं स्वर्गीय। ग, जो अपने मन को एकाग्र रखता हो, उसे कहते हैं एकाग्रचित। घ, वह स्थान जहाँ शव जलाए जाते हों, तो उसे कहते हैं शमशान।
प्रश्न तीन, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ बताइए और अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो पहला है कोहराम मचाना, इसका अर्थ होता है बहुत शोर शराबा करना। ट्रेन में बम की अफवाह सुनकर यात्रियों में कोहराम मच गया। दूसरा है हृदय का खिलना यानी प्रसन्न होना। बेटे को जिला अधिकारी बनता देख पिता का हृदय खिल उठा। अगला है चिंता का मारा होना यानी परेशानी में होना। अचानक तेज बारिश होने से किसान चिंता के मारे सो ना सका। और आखिरी है रहस्य खोलना, सच सामने आना। किसी का रहस्य खोलना यानी कोई सच को सामने आना। हत्या का रहस्य खुल जाने पर हत्यारा पकड़ा गया। अगला है हतबुद्धि होना, अचंभे में पड़ना। भोला से श्यामू की बात सुनकर विश्वेश्वर हतबुद्धि रह गए। प्रश्न चार, समझदार शब्द में समझ संज्ञा है, उसमें दार प्रत्यय लगाकर विशेषण पद बना दिया गया है। संज्ञा शब्दों में दार, इक, इत, ई, ई, मान तथा वान आदि प्रत्ययों को लगाने से विशेषण शब्द बनता है। नीचे लिखे शब्दों में उचित प्रत्यय लगाकर विशेषण बनाइए। तो यहाँ पर कुछ शब्द दिए हैं जिनमें हमें प्रत्यय जोड़कर उसको विशेषण शब्द बनाना है। बुद्धि प्लस मान, बुद्धिमान। चौकी प्लस दार, चौकीदार। उपद्रव्य प्लस ई, उपद्रवी। करुण प्लस ई, करुणीय। बल प्लस वान, बलवान। प्रांत प्लस ई, प्रांतीय। उत्कंठा प्लस इत, उत्कंठित। तो ये हो गए हमारे विशेषण शब्द। इसमें हमने प्रत्यय जोड़ा और ये हमारे विशेषण शब्द बन गए। तो ये अभ्यास पूर्ण हुए। आपको कैसे लगे ये ज़रूर बताइएगा।
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।